maior! एकustर लोख वे,, if you had subscribe, is here now, Kerrye ओर अछम लोग बात करेंगे Canada का प्रेजट के तरफ से एक statement, जिसमें Canada प्रफ कहना है कि वी वांन वांन इंडिया , अलया कना स Communص Un ¿ अलब कानदा कहना है कि इंडिया जो एक कंट्री है यह सेके यह हम लोग गोछ पास्त में देख रहे थे के खालिस्तनी मोविंट जिसमें कुछ खालिस्तनी सप्पोर्टर का कहना था कि खालिस्तन बोलके एक अलग से कंट्री बना दो इंडिया को डिवाइट कर दो कैना ने cooking दुनिया के सामने यह बोल दिया कि हम लोग कुछ सपोर्ट भी नहीं करते हैं हम लोग का कहना है एक इसको सपोर्ट करते हैं तो अगर हम लोग पास्ट में देखें तो बहुत सरा इसको लेके प्रॉब्लम हुआ था बहुत ताइम में बहुत पर कैनाडा के तरफ से different statement भी आ जिसमें हम लोग को देखने को मिल रहा था कि जो जस्टिन टूडो है वह भी सपोर्ट कर रहे खालिस्तानी मूवमेंट को भले ही वह अपने तरफ से या फिर कैनाडा का गवर्मेंट जो है वह अपने तरफ से ना बोले ऑन दार साइट उन लोगा जो हरकत था उससे तो हम लो गवर्मेंट के द्वारा क्या गया है अगर वह क्या पूफ है वह आज तक हम लोग के सामने पॉब्लिक नहीं हुआ और एक्जाक्ली के तरफ से इंडिया को सोपा भी नहीं गया या फिर ऐसा कुछ प्रूफ इंडियन गवर्मेंट को अभी तक नहीं मिला तो जो भी है यह इसको खराब करता गया बहले इंडियन गवर्मेंट अपने तरफ से जो स्टैंड रखा है कि आप लोग के परस अगर ऐसा कुछ प्रूफ है जिसमें इंडियन गवर्मेंट ऐसा कुछ किया तो आप वह पॉब्लिक करो मगर कैनाड़ ने यह कभी भी पॉब्लिक नहीं किया अगर किसी का उमीद नहीं था अब कैनाड़ के तरफ से यह स्टेटमेंट है कि हम लोग जो है इंडिया को सपोर्ट करते इंडिया एक ही कंट्री यह डिवाइड होना नहीं चाहिए और यह जो कालिस्तनी मुवब्मेंट है इसको कंप्रिटली के गवर्मेंट ने इग्नोर कर दिया अचानक से अगर सब कुछ ठीक हो जाता है अचानक से आप जो उमीद करें उसका अगर 180 डिग्री करन ले लेता है कोई तो आपको भी घबरहाट होगा भाई क्या हुआ इसके साथ क्या हुआ है जिंदेकी में अगर अचानक से सब कुछ ठीक हो जाएगा ना तो क्या प्रॉब्लेम है उसको लेकर करने लगेंगे जो सिच्वेशन इसका अनलिसिस करने लेंगे तो हम लोग भी वही कर रहें कि क्या हुआ है और एचानक से कैनाडा ने क्यों यह 180 डिग्री टर्न लिया यह अगर जानना है तो हम लोग को कुछ जो प्रेजन दुनिया में ह हो रहा है उसको अनलिसिस करना पड़ेगा अब कैनाडा का यह जो 180 डिग्री टाने इसके पीछे दो मेजर रिजन एक है रशिया वर्सेश तो पास्ट का था अभी तो चाइना वर्सेश हो गया है जो भी रशिया चाइना तो अभी बहुत अच्छे दोस्त है वह कॉंसेप् नरेन्टरों कौनेंट है तो एक-एक करके आते हैं पहले जो इंटरनाशनल अ कॉंसेप्ट सørे आज रट में हमने मैं स्री नरेंड्र मोधी जी वह रशाघ्शो यह में गाण। में दुनिया के जो बड़े लीडर से जैसे कि आप जिंपिंग को ले लिजे या फिर एडवर्ण भी हो सकता है कि आए और पुतिन तो हां रहेंगे तो नो डाउट ब्रिक्स जो है अभी सबके एक्दाक्ली वान अप दा मोस्ट इंपोर्टेंट मीटिंग या फिर समिट होने दुनिया में हर कोई कंट्री जो है वो ब्रिक्स के तरफ देख रहा है कि आगे यह रशिया चाइना और इंडिया के बीश में जो रिलेशन है यह कैसे आगे मुव्मेंट करते हैं क्या यह जो तीन कंट्री है यह क्या एंटी वेस्ट बन जाए या फिर ऐसा बहुत सारा अगर हम लोग 2025 में देखे तो जी सेवन होने वाला है तो पास में जबी भी जी सेवन हुआ अड़ पॉंट अफ टाइम इंडिया को स्पेशल गेस्ट के तरह जी सेवन में इंविटेशन लिया तो इस बार जब जब जी सेवन होगा 2025 में तब वेस्ट के उपर एक प्रेशर है वेस्ट को क्या करते है वेस्ट को दिखाना है कि जी सेवन ज़्याधा सखेस्फुल है कंपेश्ट investigators 24 में हो अब इस लिस्ट में कोई भी आज के डेट में इंडिया के PM या फिर इंडिया को इग्नोर नहीं कर सकते हैं तो नोड़ाउट G7 में इस बार भी इंडिया को बुलाए जाएगा as a special guest PM Modi को भी बुलाए जाएगा as a special guest और इंडिया हो सकते हैं कि G7 में जाए अगर हम लोग पास्ट में जाए जून 2024 में जस्टिन टूडू को मीडिया से पुछा गया कि अभी तो जी सेवन होने वाला है पास्ट में जो भी जी सेवन हुआ है उसमें हमेशा इंडिया को एक स्पेशल गेस्ट के तरह इंवाइट करेंगे या फिर क्या होगा कि हम लोग इस बारे में अभी तक को सोचा नहीं जब भी टाइम अगा इसको लेकर डिशियन लिया जाएगा आ गया कि आप लोग को यह ज इंडिया को इंवाइट कर दे जस दूसको वाण नेशन मतलब एक ही कंट्री मानते इसको डिवाइट करना नहीं चाहिए ऐसा कुछ हम लोग सब्सक्राइब नहीं करते है तो जो भी है इसके पीछ एक्जार्टी रिजन क्या है अब अगर ऐसा कुछ खालिस्तानी मुव्मे इसमें जॉइन नहीं करेगा तो दुनिया के सामने हर जो वेस्टरन कंट्री है उन लोग के उपर एक तमाचा पर जाएगा क्यों क्यों लोग सोचेगा के भाई ब्रिक्स जो है वह जादा सक्सेस्फूल है क्योंकि उसमें इंडिया भी गया था इंडिया बोल जया के भाई हम लोग जी सेबन में नहीं जाएंगे तो दुनिया क्या सोचेगा और यह चीज यूएस को अच्छा नहीं लगया इसलिए यूएस ने अपने तरब से हो सकता है कि कानडा के उपर प्रेशर क्रेट किया भाई आप लोग का जो प्रॉब्लेम था में इंडिया के साथ वो सब आप लोग रिजॉल्फ करो जल्दी से सारा प्रॉब्लेम को फिक्स करो और यूएस चाहता है कि मोदी जी जी सेवन में आए वहां डिफरेंट टैप हो जो एग्रिमेंट है यह जो भी बात है सब कुछ हो और जी सेवन ज्यादा सक्सेस्फूल ह अगर यह नहीं हो था तो कैनाडा को एक हाथ ले लेगा यूएस जब यह आदेश यूएस से आया होगा जस्तिन टुडो के पास तो दूसरा कुछ ऑप्शन बचा नहीं है तो जस्तिन टुडो तब लग गए कि इंडिया के साथ हम लोग जो रिलेशन है यह हम लोग बहुत है यह बेकार में बिग रहा है जिसमें कनाडा का ओविएसली कोई फाइदा नहीं है बेकार में इंडिया के साथ यह सब पंगा लेके बैठे अंदादा से इंडिया आई यह आई है अपने तरफ से जो स्टूडेंट आ रहा था उसको भी बंद कर दिया जिसके बाद से अपने तरब से यह 180 डिग्री टान लिया है और पहले से 2025 में होगा जैसे के हम लोगों पता है कि जियो पॉलिटिक्स में कुछ भी सिचुएशन कोई भी सिचुएशन अगर आपको डिजाइन करना है तो आपको बहुत पहले से उसके लिए सोच रखना होगा उसके लिए आप सबके सामने अनॉंस करें के इंडिया जो है वो जी सेबन में स्पेशल गेस्ट है हम लोग मोदी जी को इंविटेशन वेज रहे साथ हम लोग पबलिक में भी बोले कि मोदी जी आप आईए और जी सेबन में पाटिसिपेट कीजिए तो जो भी है यह फ्यूचर का बात है ज सपोर्ट करके रखाता है यह सपोर्ट अभी प्रेजेटली नहीं है अब एंडिपी को ने एंडिपी है नैशनल डेमोक्रेट पार्टी जिसको लीट करते है जगमित सिंग यह नाम शायद आपने सुना होगा अगर हम लोग थोड़ा सा पास्ट में जाए तो जब भी ऑप यह जो अब है जो अब फिक्रट पिएंडिपी का स्पोर्ट ता जिसको सपोर्ट नहीं करते जो भी हो अब यह सब होने के बाद आपका पहला इसको नहीं किर गया है क्यूंकि नहीं किरा है यूट पीछे कारण है बहुत सारा चोटा पार्टी हुआ हमेशा देखा गय के एगेंस में जब भी भी ऐसा कुछ सिचुएशन क्रियेट होता है तब जो चोड़ा-चोड़ा पार्टी दे वो लोग सपोर्ट कर देता है जिसके वाइसे जो सकता है कि इंडा नियर फ्यूचर बहुत ही जल्दी कनाडा में जो गवर्मेंट है यह गिर जाए और यह गिरन पहले फीट अपर रहा था जोब आपने तरब से जैसा इस के लावा भी अगर देखा झाही यही खालिसतानी को लेके जो फिछला स्टेटमेंट रहा है या पिछ जो कुछ प्रूफ है तो पबलिक करो अगर यह ब्लेम गेम जो है वह बहुत दिन तक चलता था मगर कुछ भी प्रूफ सामने नहीं है तो जो भी है जस्टिन टुटो देखा के भाई अभी जब एंडीपी हम लोग को डिच किया है तो हम लोग चलिया अपना पुराना रिलेशन है उसको फिर से ग्रो करते इंडिया के साथ अंदा दसेट उसका भी प्रेशर है कि जी सेवन आने वाला है तो जस्टिन टुटो ने वह ने टीडिया और इंडिया के लिए ये स्टेट्मेंट देजियार अगर यही सिचुएशन चलता रहा तो आगे जाके अब यस्टिन टुटो के तरफ से डिफेंट जो करता है दुनिया को लगता है कि जी सेवन ज्यादा सक्सेस्फूल है कंपेर टु तुथाओजन टुटिफोर के ब्रिक्स के अगर सब कुछ ठीक रहा तो जस्टिन टुटो फिर से बापसा जाएगा और यह जो एंडिपी है इनका जो पावर है यह तो अभी भी कुछ पाव चोट मिलेगा मतलब यह इतना प्रक्तिवली यह काम नहीं कर पाएगा जस्टिन टुटो का सपोर्ट था इसलिए खालिस्तानी मूवमेंट इतना ग्रो कर रहा था पन्नु जो है वह आ गया के जो बयान बाजी कर रहा था इस टाइम में हम लोग यह करेंगे हम लो करेंगे इंडिया में यह नहीं है राहुल गंदी को भी सपोर्ट कर दिया पन्नु ने यह सब यह सब पुरा खतम हो जाएगा अगर जस्टिन टुटो फिट से गवर्मेंट रहता है वह भी एंडीपी के सपोर्ट के बिना इसके लावी अगर हम लोग देखे जो पीछला जो केस चल जाएगा क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता है तो इंडियन गवर्मेंट अपने तरफ से स्टैन लेगा क्लीन रियर बोलेगा कि आप लोग यह जो कैनाड़ा है ना यह कंप्लिटली खालिस्तानी को सपोर्ट करता है इसलिए हम लोग जो हम आपने जो प्रॉब्लम है या फिर अपना जो फ्यूचर सोच है वह बिक्स में करते हैं इंडिया जो है इंडिया को एक चीज तो फाइदा मिलता है कि इंडिया जो इसको कैसे अपने नैशनल इंट्रेस्ट के लिए यूज कर ना चाहिए वह इंडिया कर लेता है और इसके बएसे आगे जाकर जाकर एक हाथ आपको बोला था कि इंडिया के साथ अच्छा कर आपने किया नहीं इसके वाए से हम लोगा जो जी सब्सक्राइब कहला है नहीं जा रहा है और कोई बोल रहा है कि ब्रिक्स ज्यादा सक्सेस्फूल था जो 2024 में हुआ तो नो डाउट जस्टिन डूडो इसको लेकर थोड़ वो सब कुछ सुधारते इंडिया के साथ रिलेशन अच्छा करते एक्लिस जी सेवन सक्सेस्फूल होगा तो येस खुश होगा येस खुश होगा तो मुझे एलक्षन में भी थोड़ा वह सपोर्ट मिल जाएगा आगे जाके मैं अपना कुर्सी फिर से बचा पाऊंगा तो इस केस में और कुछ जान बचेगा नहीं यह कि बस खतम होने वाला है क्योंकि कोई भी प्रूफ नहीं गया है on the other side मुझे नहीं लगता है कि जस्टिन टूडो आगे जाके फिर से इस केस को प्राइस करने के खोशिश करेगा तो नोड़ा और जो भी होगा वो आपको को जाकर सब्सक्राइब कीजे बहुत सारे इंट्रेस्टिन स्टोरी आपको होहां मिलेगा जो आपको सबसे चलगता है आपके लाइप के जो बेला करने उसमें क्लिक कर दीए डिफरें टाइम में डिफरेंट वीडियो आता है आपके पास तुरन नोटिफिकेशन पहुंच झाल